नमस्कार, मैं हूं स्मृति झा और The Sootradhar के धार्मिक सेगमेंट में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। रक्षाबंधन का त्योहार आ चुका है, तो चलिए आज कहानी रक्षाबंधन की। रक्षाबंधन का अर्थ है किसी को अपनी रक्षा के लिए बांध लेना। रक्षाबंधन यानी सावन मास की पूर्णिमा तिथि को बहनें अपने भाई को राखी बांधती हैं और इसके बाद भाई अपनी बहन की रक्षा का प्रण लेते हैं। सनातन धर्म और प्रथाएं इतनी प्राचीन हैं कि इसकी शुरुआत कब हुई यह ठीक-ठीक बता पाना मुश्किल है। रक्षाबंधन से जुड़ी कई कथाएं प्रचलित हैं। हमने अपने विवेक से उसे काल क्रमानुसार विभाजित किया है। चलिए एक एक कर सुनते हैं सभी कथाएं।
रक्षाबंधन से जुड़ी सबसे प्राचीन कथा माता लक्ष्मी और राक्षसों के राजा बलि से जुड़ी हुई है। धार्मिक कथाओं के अनुसार रक्षाबंधन के पावन पर्व को मनाने की शुरुआत माता लक्ष्मी ने ही की थी। सबसे पहले माता लक्ष्मी ने अपने भाई राजा बलि को राखी बांधी थी। कथाओं के अनुसार राजा बलि ने अपने पराक्रम से तीनों लोकों पर अधिकार जमा लिया था, जिससे देवता भगवान विष्णु के पास पहुंचे और याचना करने लगे। देवता स्वर्ग से निष्कासित कर दिए गए थे। अतः भगवान विष्णु ने उन्हें आश्वासन दिया कि वे राजा बलि को पाताल लोक भेज देंगे। इसके बाद भगवान विष्णु ने अदिति और महर्षि कश्यप के यहाँ जन्म लिया। भगवान का यह अवतार वामन अवतार नाम से प्रसिद्ध हुआ। इधर राजा बलि अश्वमेघ यज्ञ करवा रहे थे। तब वामन भी यज्ञशाला पहुंचे और राजा बलि से तीन पग धरती दान में मांगी। दैत्य गुरु शुक्राचार्य के समझाने के बाद भी असुर राज बलि नहीं माने और उन्होंने संकल्प ले लिया। संकल्प के पश्चात भगवान विष्णु ने अपना आकार बढ़ाना शुरू किया। उन्होंने दो ही पग में तीनों लोकों को नाप लिया। तीसरे पग के लिए पूछे जाने पर राजा बलि ने कहा कि तीसरा पग आप मेरे सर पर रख लीजिए। इस तरह राजा बलि ने अपना संकल्प पूरा किया। राजा बलि अपना आधिपत्य त्याग कर पाताल लोक को जाने लगे। भगवान विष्णु उनसे प्रसन्न थे। उन्होंने बलि को पाताल लोक का राजा बनाया और वरदान मांगने को कहा। राजा बलि ने भगवान से वरदान मांगा कि आप मेरे साथ पाताल में रहें ताकि मैं हमेशा आपके दर्शन करता रहूं। भगवान ने बलि को यह वरदान दे दिया और उनके साथ पाताल लोक में निवास करने लगे।
बैकुंठ लोक में माता लक्ष्मी को यह सूचना प्राप्त हुई तो वे व्याकुल हो उठी। चिंतित माता लक्ष्मी ने देवर्षि नारद जी को सारी बात बताई। तब नारद जी ने माता लक्ष्मी को भगवान विष्णु को वापस लाने का उपाय बताया। नारद जी ने माता लक्ष्मी से कहा कि आप राजा बलि को अपना भाई बना लीजिए और भगवान विष्णु को मांग लीजिए। नारद जी की बात सुनकर माता लक्ष्मी राजा बलि के पास गईं और विलाप करने लगीं। राजा बलि ने जब माता लक्ष्मी से रोने का कारण पूछा तो माँ ने कहा कि उनके पति पाताल में रह रहे हैं, इसलिए वे अकेली हो गई हैं। उनका संसार में कोई भी नहीं है। राजा ने माँ की बात सुनकर कहा कि आज से मैं आपका भाई हूँ। माता लक्ष्मी ने तब राजा बलि की कलाई पर सूत्र बांधकर उन्हें अपना भाई बनाया। प्रसन्न राजा बलि ने लक्ष्मी माता से उपहार मांगने को कहा। तब माता लक्ष्मी ने भगवान विष्णु को मांग लिया। जिस दिन माता लक्ष्मी ने राजा बलि को अपना भाई बनाया था, उस दिन श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि थी। ऐसा माना जाता है कि तभी से भाई बहन का यह पावन पर्व मनाया जाता है।
अब आपको रक्षाबंधन की एक और पौराणिक कहानी सुनाते हैं, जो इसी कथा से संबंधित है।
एक बार दैत्य वृत्रासुर ने इंद्र का सिंहासन प्राप्त करने के लिए स्वर्ग पर चढ़ाई कर दी। देवताओं और असुरों के बीच बारह वर्षों तक संग्राम चलता रहा। युद्ध में देवता पक्ष कमज़ोर पड़ रहा था। वृत्रासुर बहुत बलशाली था और उसे परास्त करना कठिन था। हताश होकर देवराज इंद्र गुरु बृहस्पति के पास पहुँचे और युद्ध में विजयी होने का उपाय पूछा।
गुरु बृहस्पति के साथ इंद्रादि देवता पहले बैकुंठ पहुँचे और उसके बाद शिवलोक पहुँचे, जहाँ उन्होंने महादेव से वृत्रासुर के अंत का उपाय पूछा। बाबा भोले शंकर ने देवताओं को वृत्रासुर के अंत का उपाय बतलाया। उन्होंने कहा कि पृथ्वी पर इस वक्त एक ऋषि रहते हैं जिनका नाम दधीचि है। दधीचि ऋषि के तपोबल से और कठिन तप करने के कारण उनकी जो हड्डियाँ हैं वह वज्र के समान मज़बूत हो गई हैं। अतः वृत्रासुर के अंत के लिए उनके हड्डियों का शस्त्र बनाया जा सकता है, जिससे उसका अंत किया जा सकेगा। देवाधिदेव महादेव की बात सुनकर सभी देवता दधीचि ऋषि के आश्रम में पहुँचे। दधीचि ऋषि ने सभी देवताओं का स्वागत किया और उनके आने का आशय पूछा।
इसके बाद देवताओं ने उनसे सारा वृतांत कह सुनाया। महर्षि दधीच ने संसार के हित में अपने प्राण त्याग दिए। देवशिल्पी विश्वकर्मा ने इनकी हड्डियों से देवराज के लिए वज्र नामक अस्त्र का निर्माण किया और दूसरे देवताओं के लिए भी कई अस्त्र शस्त्र बनाए गए। वज्र प्राप्त कर देवराज इंद्र ने वृत्रासुर को युद्ध के लिए ललकारा।
गुरु बृहस्पति ने इसके बाद एक अनुष्ठान आरंभ किया, जिसे रक्षा विधान कहा गया। रक्षा विधान में देवगुरु ने येन बद्धे बलि राजा मंत्र का उपयोग किया था, जो रक्षा सूत्र बांधने का प्रचलित मंत्र है। इस रक्षा विधान में उन्होंने मंत्र द्वारा ब्रह्मांड के शक्तिशाली देवों, ऋषियों व असुरों से ऊर्जा प्राप्त कर देवराज इंद्र को प्रदान किया। वह सभी से युद्ध में उनकी रक्षा करने का अनुग्रह किया। इसके बाद इंद्राणी ने रक्षा की पोटली को स्वास्ति वाचन के मध्य इंद्र के दाहिने हाथ पर बाँध दिया। इस दिन सावन मास की पूर्णिमा तिथि थी। कहते हैं इस अनुष्ठान के कुछ ही समय बाद इंद्र युद्ध में विजयी हुए। इसी दिन से मृत्यु लोक में यजमान ब्राह्मणों से रक्षा सूत्र बंधवाने लगे। आपने देखा होगा भाई और बहन के अलावा ब्राह्मण भी अपने यजमान को रक्षा सूत्र बांधते हैं और येन बद्धे बलि राजा दानवेंद्रो महाबला मंत्र पढ़ते हैं। इसका अर्थ है, जिस रक्षा सूत्र से दानवों के महापराक्रमी राजा बलि धर्म के बंधन में बांधे गए थे, उसी सूत्र से मैं तुम्हें बांधता हूँ, यानी धर्म के लिए प्रतिबद्ध करता हूँ। इसके बाद पुरोहित रक्षा सूत्र से कहता है कि हे रक्षे, तुम स्थिर रहना, स्थिर रहना। इस प्रकार रक्षा सूत्र का उद्देश्य ब्राह्मणों द्वारा अपने यजमानों को धर्म के लिए प्रेरित एवं प्रयुक्त करना है।
रक्षाबंधन को लेकर हमारी अगली कहानी भगवान श्री कृष्ण और द्रौपदी से जुड़ी हुई है। चलिए सुनते हैं।
भगवान श्री कृष्ण ने पापी शिशुपाल का वध किया था। शिशुपाल वध के बीच सुदर्शन चक्र से भगवान श्री कृष्ण के अंगूठे में चोट लग गई थी। रक्त का स्राव हो रहा था। यह देखकर द्रौपदी ने अपने वस्त्र से कपड़े का टुकड़ा फाड़कर भगवान श्री कृष्ण के अंगूठे में बाँध दिया। द्रौपदी द्वारा किए गए इस कार्य से भगवान श्री कृष्ण बहुत प्रसन्न हुए और द्रौपदी की रक्षा का वचन दिया। कुछ समय के पश्चात पांडवों द्वारा जुए के खेल में द्रौपदी की हार हुई। तब कौरवों के बीच सभा में द्रौपदी का अपमान किया।
भरी सभा में दुशासन पांचाली का चीरहरण करने लगा। इस समय द्रौपदी ने भगवान श्री कृष्ण को याद किया। तब भगवान श्री कृष्ण ने द्रौपदी की रक्षा करके उसकी लाज को बचाया था और अपने भाई होने के उत्तरदायित्व का निर्वहन किया था। आगे चलकर यह प्रथा रक्षाबंधन कहलाई।
तो रक्षाबंधन से जुड़ी यह सामग्री आपको एक साथ अन्यत्र कदाचित प्राप्त ना हो। अभी तो शुरुआत है। इस चैनल पर एक से बढ़कर एक कहानियां आपकी प्रतीक्षा कर रही हैं, तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए और जुड़ जाइए कहानियों के सबसे बड़े मंच के साथ। आभार।